नमस्कार, हर तरफ देख रहे हैं कि Ram Mandir को लेकर के जिस तरह से लगातार खबरें भी सामने आ रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ लोग भी खासी दिलचस्पी इस पूरे प्रकरण को लेकर के दिखा रहे हैं। आस्था से जुड़े होने के चलते हर कोई इसमें बारीक से बारीक चीज़ को देख रहा है और जो खुद जिस जगह पर रोल अदा कर सके तो वो उतनी कोशिश कर रहा है। लेकिन इस सब के बीच में एक जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं उस स्कैम से भी बचने की ज़रूरत है, जिसमें लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ करते हुए बहुत से लोग इसमें लोगों को ठगी का शिकार बना सकते हैं। खबर इंडिया टीवी के मुताबिक Ram Mandir के नाम पर हो रहा बड़ा स्कैम, हो जाए सावधान, एक गलती और Bank Account हो जाएगा खाली। इस तरह से कई मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो सामने आ रही हैं। इसमें बताया गया है कि अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बन रहा है। 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद वहां पहुंच रहे हैं। देश भर की बड़ी हस्तियां, साधु संतों का भी अयोध्या आना होगा। इस बीच लोगों के साथ भगवान राम के नाम पर ठगी और स्कैम भी किया जा रहा है। बीते दिन में हमने अपनी एक खबर में बताया है कि सोशल मीडिया पर कैसे कुछ लोग क्यूआर कोड शेयर कर रहे हैं, साथ ही वो क्यूआर कोड शेयर करने के साथ Ram Mandir के चंदा मांग रहे हैं या फिर कहते दिख रहे हैं कि भगवान राम के लिए मंदिर निर्माण में योगदान करें। विश्व हिंदू परिषद ने इस पर आपत्ति जताई थी। ऐसे में एक बार फिर से एक नया स्कैम सामने आया है। इस पर स्कैम के तहत व्हाट्सएप पर लोगों को एक मैसेज भेजा जा रहा है। इस मैसेज में लोगों को यह लिखकर भेजा जा रहा है कि उन्हें Ram Mandir के उद्घाटन समारोह में वीवीआईपी एंट्री दी जा रही है। ऐसे इस मैसेज में एक मोबाइल ऐप का लिंक भी भेजा जा रहा है। दरअसल यह एक तरह का स्कैम है जो लोगों को भेजा जा रहा है। ऐसे में अगर आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं तो आपको भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। दरअसल मोबाइल में एप्लीकेशन इंस्टॉल करते ही मोबाइल फ़ोन ऑफ हो जाएगा, इसके बाद आपका बैंक डाटा हैकर के पास चला जाएगा। ऐसे में बहुत ज़्यादा ही संभावना है कि आपके बैंक खाते से पैसे निकल जाएं या उसका कुछ गलत इस्तेमाल किया जाए। ऐसे में हर किसी को सावधान रहने की ज़रूरत है। जानकारी के लिए बता दें कि Ram Mandir के उद्घाटन समारोह में केवल वो लोग ही शामिल होंगे जिन्हें Ram Mandir ट्रस्ट की तरफ से निमंत्रण भेजा जा रहा है। हर कार्यक्रम कोई उस कार्यक्रम में शामिल नहीं हो सकता, हर कोई उस कार्यक्रम में शामिल नहीं हो सकता। ऐसे में आमजन को सावधान और सतर्क रहने की ज़रूरत है। गौरतलब है कि इससे पहले एक ऐसा ही एक मामला ऐसा एक मामला तब प्रकाश में आया था जब फेसबुक के माध्यम से कुछ लोग भगवान राम के मंदिर के निर्माण के लिए चंदा मांग रहे थे।